हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Arjun है और आज आपको दिखाने के लिए मेरे पास बेस्ट और budget friendly MagSafe wireless power bank है, जिसको आप फोन के पीछे ऐसे लगाकर वायरलेसली चार्ज कर सकते हैं। एप्पल की खुद की मैगसेफ वायरलेस पावर बैंक आती है जो कि दस हज़ार नौ सौ रुपये की आती है और उसमें सिर्फ चौदह सौ पचास एम एच की बैटरी कैपेसिटी होती है, जबकि इसके अंदर पच्चीस सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी है और ये सिर्फ चौंतीस सौ रुपये की आती है। तो आज इस वीडियो में हम इसी पावर बैंक के बारे में बात करेंगे, पर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूं तो आपको पता लग जाए। इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing दिखाता हूं, उसके बाद में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कुछ इस तरह का इसका बॉक्स आता है। ऊपर Belkin का लोगो है, यहाँ इसका नाम लिखा है boost charge magnetic wireless power bank, यहाँ इसकी फ़ोटो दे रखी है और यहाँ लिखा है मैगसेफ कंपेटेबल, मतलब आप इसे मैगसेफ अनेबल डिवाइस के साथ यूज़ कर सकते हैं, जैसे आईफोन 12 और 13 सीरीज और न्यू एयरपॉड्स 3 और एयरपॉड्स प्रो। यहाँ नीचे लिखा है ये iPhone 12 pro max, iPhone 12 pro, iPhone 12 और आईफोन 12 मिनी के साथ यूज़ की जा सकती है। इसके लॉन्च के टाइम आईफोन 13 सीरीज नहीं आती थी तो वो यहाँ नहीं लिखा है, पर आप इसे आईफोन 13 सीरीज के सभी आईफोन्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ लिखा है safe and secure magnetic attachment, यहाँ लिखा है इसकी स्लिम, कॉम्पैक्ट और लाइट वेट डिजाइन है। बाकी यहाँ पीछे इसके कुछ और फीचर्स हाईलाइट कर रखे हैं। यहाँ इसका मॉडल नंबर और इसकी एमआरपी दे रखी है जो कि चार हजार नौ सौ निन्यानवे है, पर अमेज़न पर मुझे चौंतीस सौ रुपए की मिल गई थी। नीचे इसके मैन्युफैक्चरर की डिटेल दे रखी है जो कि Belkin इंक है, ये यूएसए बेस्ड कंपनी है और इसकी कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना है। इसके अलावा इस पावर बैंक को यूज करते वक्त आपकी कनेक्टेड डिवाइस खराब हो जाए तो Belkin आपको पच्चीस सौ डॉलर तक की प्रोटेक्शन भी देता है। तो कुछ इस तरह का इसका बॉक्स आता है। चलिए अब इसे खोल लेते हैं और देखते हैं कि अंदर क्या क्या आता है। बॉक्स खोलते ही आपको ट्रे देखने को मिलती है जिसमें ऊपर पावर बैंक रखी है। इसके अलावा आपको बॉक्स में बहुत सारा पेपर वर्क देखने को मिल जाता है जिसमें कुछ पेपर चाइनीज में दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें एक क्विक स्टार्ट गाइड है और एक इस पावर बैंक की बड़ी सी यूजर गाइड है। बॉक्स में दी गई ट्रे की साइड में आपको व्हाइट कलर की चार्जिंग केबल भी देखने को मिलती है जिसका यूज करके आप इस पावर बैंक को चार्ज कर सकते हैं। इस केबल की लेंथ वन मीटर है और इसके दोनों तरफ आपको यूएसबी सी कनेक्टर देखने को मिलता है। बाकी केबल की क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लग रही है। लास्ट में ट्रे के बीच में हमें पावर बैंक मिल जाती है जिसे स्लाइड करके आप बाहर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, कुछ इस तरह की ये वायरलेस पावर बैंक है। मैंने इसे व्हाइट कलर में मंगाया है। इसके अलावा इसमें आपको ब्लैक कलर भी मिलता है। तो चलिए अब इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इस पावर बैंक की डिजाइन के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर Belkin लिखा है और जो ऊपर का टेक्सचर है ये मैट फिनिश के साथ आता है। इसके ऊपर ये व्हाइट कलर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। पावर बैंक के इस साइड में आप देखेंगे तो आपको चार एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। इनके आगे एक बटन दिया गया है जिसे प्रेस करके आप इस पावर बैंक की करंट बैटरी चेक कर सकते हैं। जैसे अभी इसकी चारों एलईडी लाइट्स ऑन है तो इसका मतलब ये पावर बैंक फुल चार्ज है। तो ये चीज इसमें आपको काफी अच्छी मिलती है, आप डायरेक्ट यहीं से इसकी बैटरी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ ऊपर की तरफ कुछ रेगुलेटरी इन्फो दे रखी है। साइड से कुछ इतनी पतली ये पावर बैंक है, काफी स्लिम डिजाइन है। इसके अलावा पावर बैंक काफी छोटी और लाइट वेट भी है, तो आप इसे इजीली अपने साथ पॉकेट में कैरी कर सकते हैं।
पावर बैंक के नीचे की तरफ आपको यूएसबी सी पोर्ट मिलता है, जहां से आप इसे चार्ज कर सकते हैं। चार्जिंग के लिए आप कोई भी 18 वोल्ट या उससे नीचे का अडेप्टर यूज कर सकते हैं। जब पावर बैंक चार्ज हो रही होगी तो आप इसकी एलईडी लाइट देखकर पता लगा सकते हैं कि ये कितनी चार्ज हो चुकी है। पावर बैंक के अंदर की तरफ आपको मैगसेफ की रिंग देखने को मिलती है, जहाँ सभी मैग्नेट्स है और यहाँ Belkin का लोगो है। अंदर की तरफ जो टेक्सचर है वो बहुत सॉफ्ट है और हाथ लगाने पर इसका सरफेस रबड़ के जैसा लगता है। सॉफ्ट सरफेस के कारण जब आप इसे अपने फोन से कनेक्ट करते हैं तो फोन पर कोई स्क्रैचेस नहीं आते हैं। बाकी ये पावर बैंक हाथ में लेके काफी प्रीमियम लगती है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी दी गई है। ये पावर बैंक 2500 mAh की कैपेसिटी के साथ आती है और इसकी कैपेसिटी बाकी पावर बैंक के जैसे 10,000 या 20,000 mAh इसलिए नहीं दी गई है क्योंकि इसे फोन के पीछे अटैच करने के हिसाब से बनाया गया है, तो इसका कॉम्पैक्ट और लाइट वेट होना बहुत जरूरी है, जिससे आप इसे फोन पर अटैच करके भी फोन को आराम से यूज कर सके। पर फिर भी इस पावर बैंक की कैपेसिटी एप्पल के MagSafe Battery Pack से ज्यादा ही दी गई है, तो ये इसका एक प्लस पॉइंट है। इस पावर बैंक को आप किसी भी एप्पल की मैगसेफ डिवाइस के साथ यूज कर सकते हैं, जैसे आईफोन 12 और 13 सीरीज के सभी आईफोन्स। अब मैं आपको दिखाता हूं कि आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं। एप्पल ने आईफोन 12 सीरीज के साथ मैगसेफ टेक्नोलॉजी लॉन्च की थी, जिसके कारण आपको फोन के पीछे या एप्पल के लोगो के ऊपर रिंग अलाइनमेंट में मैग्नेट्स मिलती है। वैसे सेम अलाइनमेंट में आपको इस पावर बैंक में भी मैग्नेट्स मिलती है। अब अगर आप इस पावर बैंक को फोन के पीछे लगाएंगे तो मैग्नेट्स के कारण पावर बैंक अपने आप फोन की वायरलेस चार्जिंग कॉइल्स पर परफेक्टली अलाइन हो जाएगी और आपका फोन चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। मैग्नेट्स के कारण ऐसे फ़ोन के पीछे पावर बैंक अटैच करके अलग ही फील आता है और मन करता है कि बार बार इसे अटैच और डिटैच करते रहें। मैगसेफ में मैग्नेट्स बहुत ही ज़्यादा पावरफुल तो नहीं होती है, पर इतनी पावरफुल होती है कि अगर मैं सिर्फ पावर बैंक से इसको पकड़ कर रखूं तो भी फ़ोन इसके साथ चिपका हुआ रहेगा और अगर मैं फ़ोन को पकड़ कर ऐसे हिला दूं तो भी पावर बैंक उतर कर नीचे नहीं गिरेगी। तो नॉर्मल यूज़ के हिसाब से मैग्नेट्स की पावर सफिशिएंट है। तो अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो पीछे इसको लगा सकते हैं और इसके कॉम्पैक्ट डिज़ाइन के कारण आप साथ ही साथ फ़ोन को भी इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ मुझे ये लगी। अगर आप एप्पल के MagSafe Battery Pack का अल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं तो आपको इसे जरूर ट्राई करके देखना चाहिए। जैसे ही आप बैटरी पैक को फोन के पीछे अटैच करेंगे तो आप एक चीज नोटिस करेंगे कि इसके बटन पर दी गई एलईडी लाइट ऑन हो जाएगी, जो शो करती है कि पावर बैंक अभी ऑन है और यूज हो रही है। जैसे ही मैं इसे हटाऊंगा तो कुछ सेकंड्स बाद ये एलईडी लाइट बंद हो जाएगी और जैसे ही मैं इसे फिर से कनेक्ट करूंगा तो ये एलईडी लाइट फिर से ऑन हो जाएगी। अभी मैंने आईफोन 13 प्रो से इस बैटरी पैक को कनेक्ट कर रखा है, तो आप देख सकते हैं फोन कितना मोटा लग रहा है। इसको लगाने के बाद भी मुझे फोन बहुत ज्यादा हैवी नहीं लग रहा है और कुछ इस तरीके का फोन दिख रहा है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे बैटरी पैक इसी का पार्ट है। अब मैं फोन को इजीली कैरी कर सकता हूँ और चार्ज करते करते फोन को आराम से यूज भी कर सकता हूँ। इसके साथ फोन को चलाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं आ रही है। जब हम नॉर्मल पावर बैंक को यूज करते हैं तो पावर बैंक को हमें ऐसे हाथ में पकड़नी पड़ती है और यहाँ से केबल जा रही होती है, जो देखने में काफी अजीब सी लगती है और फोन को कैरी करने में मजा सा नहीं आता है। तो मैगसेफ काफी इंटुइटिव सॉल्यूशन है और इस प्रॉब्लम को सोल्व करता है। मुझे तो ये बैटरी पैक बहुत ज्यादा पसंद आया और मैं इसे जरूर यूज करूंगा। ये power bank pass through technology के साथ आती है, तो आप इस पावर बैंक को चार्ज भी कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने फोन को वायरलेसली चार्ज भी कर सकते हैं। तो दोनों काम आप एक साथ कर सकते हैं। आप इसे चार्ज भी कर सकते हैं और इसे चार्ज करते करते अपने फोन को भी चार्ज कर सकते हैं। तो ये काफी अच्छी चीज है। अगर आपके पावर बैंक में चार्जिंग नहीं है तो आप इसे चार्ज करने के साथ इसे फोन का वायरलेस चार्जर भी बना सकते हैं। अब मैं चाहूँ तो डायरेक्ट फोन को इस पर रखकर चार्ज कर सकता हूँ।
अगर आपके पास नॉर्मल वायरलेस चार्जिंग वाला फ़ोन है, जैसे मेरे पास ये आईफोन एस सी टू है जिसमें वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट है, पर इसमें मैगसेफ टेक्नोलॉजी नहीं है जिसके कारण इसमें यहाँ मैग्नेट्स नहीं है, पर फिर भी मैं इस पावर बैंक का यूज़ करके मेरे फ़ोन को वायरलेसली चार्ज कर सकता हूँ। बस मैग्नेट्स ना होने के कारण ये पीछे चिपकी हुई नहीं रहेगी और इस तरीके से फिसलेगी, तो मुझे इसे पकड़ कर रखना पड़ेगा अगर मैं इसे वायरलेसली चार्ज करना चाहता हूँ तो। अगर आप इसे एक स्टेबल जगह रख दे और बार बार ना हिलाए तो आप आराम से बिना मैगसेफ के भी इसके ऊपर फ़ोन को रखकर चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस पावर बैंक में ये सब था। अगर आप अपने आईफोन 12 या 13 के लिए पावर बैंक लेने की सोच रहे हैं तो आपको इस वायरलेस magsafe battery pack को जरूर अपनी लिस्ट में रखना चाहिए।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको video अच्छी लगी तो video को like करके channel को subscribe कर दीजिए। मैं इस तरह की वीडियो channel पर लगाता रहता हूँ। अगर आपके क्वेश्चन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं, मैं आप सबके रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। फिर मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।